अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my channel Dr Kainat Jatoi. I hope you all are well and doing great. So guys, हम लोग जो है अमाइनो एसिड की मेटाबॉलिज्म कर रहे थे। सो ओवर जनरल ओवरव्यू हम लोगों ने दे दिया था लास्ट वीडियो में। अब जो है हम लोग फर्दर हम लोग जो है वो स्टार्ट करेंगे। अच्छा, अगर हम लोग मैं स्टार्ट करती हूँ overview of the overview of nitrogenmetabolism से। Nitrogenmetabolism से हम लोग नाइट्रोजन की मेटाबॉलिज्म का ओवरव्यू देते हुए करते हैं कि हमारे पास जो बॉडी में हमारे पास नाइट्रोजन है वो कहाँ कहाँ से आती है। देखो, हमारे पास नाइट्रोजन जो होती है बेसिकली वो हमारे पास कहाँ से आती है। नाइट्रोजन जो हमारे पास इंटर होती है बॉडी में वो हमारे पास यहाँ इंटर कहाँ से होती है, यहाँ तो हमारे पास प्रोटीन की फॉर्म में हमारी बॉडी से हमारे हमारे हमें प्रोटीन के फॉर्म में मिलती है, ठीक है, मीन्स के डाइट से हमें मिलती है। यहाँ पे हमारे पास क्या होती है कि अमाइनो एसिड जो हमारी डाइट में होते हैं वहाँ से हमें जो है नाइट्रोजन मिलती है। तो मेनली हमारे पास नाइट्रोजन का सोर्स क्या है, डाइट के फॉर्म में है। और ये हमारी बॉडी से नाइट्रोजन जो कंपाउंड्स हैं वो हमारी बॉडी से लीव कैसे होते हैं, तो वो हमारी बॉडी से लीव्स होते हैं थ्रू अमोनिया की फॉर्म में, ठीक है। अमोनिया की फॉर्म में वो हमारी बॉडी से होता है, ठीक है। या तो हमारी फॉर्म में यूरिया की फॉर्म में वो नाइट्रोजन हमारी बॉडी से एक्सपेल आउट होते हैं, या क्रेटानाइन की फॉर्म में हमारी बॉडी से जो कि मसल्स में होता है तो उससे हमारी बॉडी से ये क्या हो जाते हैं, रिमूव हो जाते हैं, ठीक है। ये नाइट्रोजन के सोर्सेज हैं। नाइट्रोजन हमें कहाँ से मिलता है और नाइट्रोजन जो है वो हमारी कैसी हमारी बॉडी से रिमूव रिमूव होता है। नाइट्रोजन हमारी बॉडी से यूरिया, अमोनिया और किसके थ्रू, अमाइनो एसिड की मेटाबॉलिज्म के थ्रू, जो प्रोडक्ट अमाइनो एसिड की मेटाबॉलिज्म से निकलते हैं उनके थ्रू जो है लाइक ये हमारे पास अमाइनो एसिड की मेटाबॉलिज्म का जो है प्रोडक्ट है, तो इनके थ्रू हमारे पास क्या हो जाते हैं, ये सब हमारी बॉडी से नाइट्रोजन कंपाउंड जो है वो एक्सपेल आउट हो जाते हैं, ठीक है। अब हम लोग अगर बात करते हैं कि हमारे पास जो अमाइनो एसिड की मेटाबॉलिज्म है, अमाइनो एसिड की जो हमारे पास मेटाबॉलिज्म है, अमाइनो एसिड की जो मेटाबॉलिज्म है ना, ये क्या मीन्स के मेटाबॉलिज्म कह रही हैं, अमाइनो एसिड में जो कैटाबॉलिज्म का प्रोसेस होता है ना वो क्या है, ये लार्ज पार्ट होता है, larger of the nitrogen metabol nitrogen containing molecules का, मींस के लार्जर प्रोसेस होता है, लार्जर प्रोसेस होता है metabolism of the nitrogen containing का। ये क्या है, मींस के ये पार्ट है, क्या है, part of part of larger processes of the metabolism, ठीक है, metabolism of nitrogen compound, nitrogen containing molecules का, मींस कि ये नाइट्रोजन कंटेनिंग मॉलिक्यूल्स में एक लार्जर प्रोसेस है जो कि यूज होता है डिग्रेडेशन ऑफ the या metabolism of the amino acids के लिए। सो, इसे ये नाइट्रोजन की मेटाबॉलिज्म में अमाइनो एसिड की मेटाबॉलिज्म आती है क्योंकि वो नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड है अमाइनो एसिड। सो, अब हम जो है बात करते हैं, जब भी हम लोग अमाइनो एसिड्स का बात करेंगे तो वहां पे हमारे पास दो टर्म ज्यादा यूज होंगी। एक अमाइनो अमाइनो एसिड का पूल हमारे पास यूज होता है, ठीक है। और हमारे पास जो है वो एक प्रोटीन टर्नओवर की बात की जाएगी, प्रोटीन टर्नओवर, टर्न ओवर, ठीक है, प्रोटीन टर्नओवर और Amino Acids Pool की बात की जाएगी। अगर हम Amino Acids Pool की बात करें तो अमाइनो एसिड पूल है क्या, अमाइनो एसिड क्या होता है, अगर सिंपल वर्ड्स में कहें सो ये Amino Acids Pool क्या होता है, कलेक्शन होती है अमाइनो एसिड की। ऐसे पूल में जहाँ पे collection of amino acid means के कलेक्शन ऑफ अमाइनो एसिड को हम लोग क्या कहते हैं, Amino Acids Pool कहते हैं। अब आप कहेंगे कि भाई कलेक्शन ऑफ अमाइनो एसिड कैसे होगी, ये अमाइनो एसिड तो हमारी बॉडी में तो अमाइनो एसिड स्टोर होते ही नहीं है। तो क्या होता है कि हमारी बॉडी में जैसे मैं हमारे पास हमारी सेल के अंदर हमारी या डाइट से जो भी आते हैं, जैसे हमारे सेल्स के अंदर और हमारे ब्लड के अंदर, ठीक है, या हमारी बॉडी में जो extra cellular extra cellular fluids में, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड्स के अंदर, इन सब के अंदर जो हमारे पास फ्री अमाइनो एसिड्स होते हैं ना, इनके अंदर जो भी फ्री अमाइनो एसिड्स होते हैं ना, वो अमाइनो एसिड कहाँ चले जाते हैं, उनकी कलेक्शन हो जाती है अमाइनो एसिड के अमाइनो एसिड के पूल में, ठीक है। और फिर वो यहाँ से अमाइनो एसिड के पूल से क्या होते हैं, फिर ये यहाँ से अमाइनो एसिड के पूल से फिर जो है उन अमाइनो, वो जो अमाइनो एसिड्स होते हैं, या तो फिर वो अमाइनो एसिड किसके, वो अमाइनो एसिड्स क्या करवाएंगे, वो अमाइनो एसिड या तो प्रोटीन की सिंथेसिस करवाएंगे या प्रोटीन की सिंथेसिस करवाएंगे, ठीक है, या फिर सिंपल नाइट्रोजन जो नाइट्रोजन है जो कंपाउंड्स होंगे उनकी फॉर्मेशन करवाएंगे, मॉलिक्यूल्स ऑफ नाइट्रोजन कंपाउंड की फॉर्मेशन करवाते हैं, ठीक है, या फिर जो एक्सेस अमाउंट में होती है उनकी क्या हो जाती है, डी डिग्रेडेशन हो जाती है। तो यहाँ से अमाइनो एसिड में बेसिकली उनकी कलेक्शन होगी और वहां से फिर ये अमाइनो एसिड या तो प्रोटीन के सिंथेसिस में चले जाएंगे या नाइट्रोजन कंपाउंड बना देंगे या इंटरमीडिएट कंपाउंड बना देते हैं या इनकी डिग्रेडेशन हो जाती है, ठीक है। तो अगर कोई भी आपसे पूछे कि अमाइनो एसिड का पूल क्या होता है तो सिंपली ये है collection of the amino acid which are derive from the, कहाँ से हमें मिलता है, मीन्स के वो सिंगल इंटीरियर से मिलते हैं। तो हमारे पास क्या हो जाता है, इस तरीके से हमारे पास Amino Acids Pool को हम लोग डिस्कस करते हैं। अच्छा, अब ये Amino Acids Pool की जो amino acid amino acid pool में आ रहे हैं उनकी सोर्सेज क्या है, ठीक है। जो अमाइनो एसिड्स में मीन्स के अमाइनो एसिड में जो हमारे पास pool amino acid amino acid pool में हमारे पास जो अमाइनो एसिड्स आ रहे हैं उनकी सोर्सेज क्या हैं। तो इनकी सोर्सेज हम लोग पढ़ चुके थे। इनकी सोर्सेज वही जो मेन सोर्सेज हैं, मीन्स के या तो हमें ये डाइट से मिलेंगे एंड मीन्स के अगर हम लोग बात करें एक्सोजेनस से तो हमें ये कहाँ से मिलेंगे, डाइट से मिलेंगे। अगर हम इसको uh, उसके अलावा अगर हम लोग एंडोजेनस से कहें तो इनकी डी नोवो सिंथेसिस होगी, ठीक है, डी नोवो सिंथेसाइज्ड होंगे ये, आ, या तो ये डिनोवो सिंथेसाइज होंगे, ठीक है, जो कि सिंपल हमारे पास इंटरमीडिएट ऑफ मेटाबॉलिज्म से इनकी डिनोवो जो है वो सिंथेसिस होती है, या फिर हमारे पास जो है वो प्रोटीन की डिग्रेडेशन से होंगे, या फिर प्रोटीन की डिग्रेडेशन से हमें जो है ये मिल रहे हैं, ठीक है। ये हमारे पास इनके जो है तीन हमारे पास मेन सोर्सेज होंगे जिनकी वजह से हमें यहाँ पे अमाइनो एसिड मिलेंगे जो कि कलेक्ट हो जाएंगे Amino Acids Pool के अंदर, ठीक है। अब क्या होगा, ये अमाइनो एसिड जो होता है अब इसकी डिप्लेशन कैसे होगी। अब अमाइनो एसिड क्योंकि हमारे पास स्टोर तो रह नहीं सकते, मीन्स के Amino Acids Pool में हमेशा के लिए तो फर्दर यूज फ्यूचर के यूज के लिए यहाँ पे स्टोर नहीं होंगे, बल्कि यहाँ पे जैसे ही कलेक्टेड हुए उसके बाद वो जो है उनकी डिप्लेशन स्टार्ट हो जाएगी। अब वो जो है वो कन्वर्सली अपने जो फंक्शंस होते हैं वो करेंगे। सो ये Amino Acids Pool से जो अमाइनो एसिड यहाँ से डिप्लेटेड होंगे वो तीन रूट्स के थ्रू होंगे। सबसे पहले जो रूट होगी, अच्छा इनके अब क्या करेंगे, ये Amino Acids Pool के अंदर हमारे पास जो अमाइनो एसिड्स होंगे वो अमाइनो एसिड के कैसे amino acid depleted by three routes, ठीक है। अब इनकी जो है तीन रूट्स के थ्रू ये डिप्लीटेड होंगे। सबसे पहले जो इसकी रूट होगी उसमें क्या होगा कि ये हमारे पास क्या बनाएंगे, प्रोटीन की सिंथेसिस करेंगे, ठीक है। सबसे पहले ये क्या करेंगे, प्रोटीन को प्रोटीन की सिंथेसिस करेंगे। सेकंड हमारे पास क्या होगा कि ये हमारे पास क्या करेंगे, ये नाइट्रोजन कंपाउंड स्मॉल मॉलिक्यूल्स में इसके प्रीकर्सर होंगे। क्या होंगे, precursors of the intermediate compound. यहाँ पे आप लोग कहेंगे नाइट्रोजन कंटेनिंग स्मॉल मॉलिक्यूल्स की फॉर्मेशन करेंगे, nitrogen containing nitrogen containing small molecules precursors, ठीक है। उनके क्या करेंगे, ये उनके एज अ प्रीकर्सर्स होंगे। क्या होंगे उनके आ, उनके एज अ प्रीकर्सर्स ये हमारे पास फॉर्म होंगे, ठीक है। उसके अलावा third and the most important क्या होगा कि ये हमारे पास ये जो है उसके बाद जो होगा ये अमाइनो एसिड को कन्वर्ट कहाँ कर देंगे, ग्लूकोज मीन्स के इंटरमीडिएट कंपाउंड्स के अंदर। या फिर उनके अंदर मीन्स हमारे पास क्या बनेंगे, और जो मीन्स के थर्ड था वो क्या करेंगे, अल्फा कीटो एसिड के थ्रू, अल्फा कीटो एसिड जो इनके पास बनता है प्रोडक्ट उसके थ्रू क्या बनाते हैं, ये या तो ग्लूकोज में चेंज हो जाते हैं, ठीक है, या तो ग्लाइकोजन में कन्वर्ट हो जाते हैं, या फिर ये हमारे पास क्या कहते हैं फैटी एसिड की फॉर्मेशन करवाते हैं, ठीक है। उसके अलावा यहाँ फिर कीटोन बॉडीज की कीटोन बॉडीज की सिंथेसिस करवाते हैं, या फिर सिंपली ये ऑक्सीडाइज हो जाते हैं, ऑक्सीडाइज होके ये कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर में क्या हो जाते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड वाटर में जो है वो बर्न हो जाते हैं। मीन्स कि इनकी ऑक्सीडेशन का प्रोसेस करके कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ये हमारे पास क्या था, अमाइनो एसिड का पूल था। आपको पता होना चाहिए कि अमाइनो एसिड क्या है। सिंपल अमाइनो एसिड का पूल क्या है कि उसके अंदर हमारे पास कलेक्शन ऑफ अमाइनो एसिड्स होते हैं जो कि हमारी बॉडी में फ्री अमाइनो एसिड मूव कर रहे होते हैं, जो कि हमें डाइट से मिलते हैं, डिनोवो सिंथेसिस से मिलते हैं या प्रोटीन की डिग्रेडेशन से मिलते हैं। उसके बाद हमारे पास ये प्रोटीन अमाइनो एसिड जो पूल के अंदर अमाइनो एसिड अमाइनो एसिड जो पूल में आ गए हैं वो फिर हमारे पास कैसे डिप्लेटेड होंगे, तो प्रोटीन की सिंथेसिस करवाने हैं, फिर नाइट्रोजन कंटेनिंग स्मॉल मॉलिक्यूल्स के प्रिकर्सर के तौर पर काम करें, या फिर अल्फा कीटो एसिड जो होते हैं उनके जो प्रोडक्ट होता है वो ग्लूकोज, ग्लाइकोजन या फैटी एसिड या कीटोन बॉडीज या फिर सिंपली ऑक्सीडाइज हो जाता है, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा अगर हम बात करें कि हमें डेली डाइट में अमाइनो एसिड कितने चाहिए होते हैं, मीन्स कि अमाइनो एसिड के पूल में कितने अमाइनो एसिड जो होते हैं हमारे पास, सो सिंपली अमाइनो एसिड के पूल में जो है वो 90 टू 100 ग्राम जो होते हैं amino acid, so ninety to hundred gram amino acid जो होते हैं वो हमारे पास Amino Acids Pool में होते हैं, ठीक है।
एज अ 72 केजी अगर हम लोग 70 ग्राम ऑफ मैन के हिसाब से, और अगर हम लोग प्रोटीन्स की बात करते हैं तो प्रोटीन्स जो होते हैं वो हमारे पास ट्वेल्व के जी होते हैं इन सेवेंटी के जी मैन के अंदर। तो एज कंपेयर टू प्रोटीन्स या वैसे भी बात कर लें तो हमारे पास अमाइनो एसिड जो होते हैं वो बहुत स्मॉल अमाउंट में होते हैं एक ह्यूमन के अंदर, इसके Amino Acids Pool में, ठीक है। सो ये क्या थी हमारे पास, ये अमाइनो एसिड्स का हमारे पास बेसिक अमाइनो एसिड के बारे में हमने बताया कि अमाइनो एसिड होते क्या हैं, और इसके अलावा जो है ओवरव्यू ऑफ Nitrogenmetabolism का जो है सिंपल ओवरव्यू दिया कि Nitrogenmetabolism मीन्स कि नाइट्रोजन हमारी बॉडी में जो है वो डाइट के थ्रू और प्रोटीन और अमाइनो एसिड के थ्रू हमारी बॉडी में आती है। और लीव कैसे होती है, अमोनिया, यूरिया या क्रिएटिनिन की फॉर्म में। अमाइनो एसिड की जो मेटाबॉलिज्म है उसमें जो catabolism of the amino acid होता है, मीन्स के कैटाबॉलिज्म ऑफ अमाइनो एसिड जो होता है वो लार्जर प्रोसेस होता है as a nitrogen compound molecules की डिग्रेडेशन के तौर पर। फिर Amino Acids Pool क्या होता है, uh, तो Amino Acids Pool में हमने वही सिंपल किया कि अमाइनो एसिड में फ्री अमाइनो एसिड सेल्स या ब्लड या एक्सेसिव फ्लूइड में जो हमारे पास हैं उनकी कलेक्शन जो है वो Amino Acids Pool में होती है। और Amino Acids Pool के जो है जो अमाइनो एसिड है उनके सोर्सेज क्या हैं, तो डिनोवो सिंथेसिस राइट है, प्रोटीन डिग्रेडेशन है, और फिर ये अमाइनो एसिड डिप्लीटेड किस तरीके से हो रहे हैं, तो थ्री मेन जो इसके थ्री जो प्रोसेसेस होते हैं उनके थ्रू हमारे पास जो है अमाइनो एसिड्स की डिग्रेडेशन होती है। अच्छा, अब हम लोग बात करते हैं प्रोटीन के Turnover की। जो प्रोटीन है उसके बारे में, उसके Turnover मीन्स के प्रोटीन Turnover होता क्या है। अगर सिंपली हम लोग प्रोटीन Turnover की बात करते हैं तो सिंपली आपको अगर हम इस वर्ड की बात करते हैं तो इससे आपको क्या पता चल रहा है, प्रोटीन जो हमारे पास प्रोटीन Turnover है उससे हमें सिंपली ये पता चल रहा है कि प्रोटीन मीन्स के Turnover से क्या पता चल रहा है कि जितनी अमाउंट में हमारे पास प्रोटीन बनेगा उतनी अमाउंट में हमारे पास प्रोटीन डिग्रेडेड होगा। तो इस तरीके से प्रोटीन Turnover होगा कि मीन्स के प्रोटीन की सिंथेसिस उसका रेट जो है, फॉर एग्जाम्पल प्रोटीन की सिंथेसिस, ठीक है, और प्रोटीन की सिंथेसिस और प्रोटीन की जो डिग्रेडेशन है वो हमारे पास हमेशा इक्वल टू रहती है, या फिर प्रोटीन की डिग्रेडेशन जो है ये हमारे पास नॉर्मली मीन्स के ऐसा एवरेज पर्सन के अंदर जो है हमारे पास ये दोनों प्रोटीन सिंथेसिस और प्रोटीन की डिग्रेडेशन क्या होती है हमेशा उनकी जो है वो सेम ही रहती है, इक्वल ही रहती है एक एवरेज हेल्दी मैन के अंदर, जहां पे हमारे पास वो पर्सन जो है वो इजीली जिसमें कोई भी फिजिकल यहाँ पर केमिकल कोई भी डिस्टर्बेंस ना हो, कोई भी एबनॉर्मेलिटीज ना हो, तो प्रोटीन के जो हमारे पास Turnover है वो हमारे साथ सिंपली ही रहती है। एक हेल्दी ह्यूमन बीइंग के अंदर जो प्रोटीन है मीन्स के वो हमारे पास उसका जो रेट होता है प्रोटीन सिंथेसिस का वो क्या होता है, नॉर्मली 300 टू 400 ग्राम ऑफ प्रोटीन हम लोग जो है वो ईच लेते हैं, ठीक है, मतलब 400 ग्राम हमारे पास डेली इन मीन्स के 400 ग्राम हमारे पास जो है वो डेली हमारे पास प्रोटीन की सिंथेसिस भी होती है और प्रोटीन की डिग्रेडेशन भी होती है, प्रोटीन की सिंथेसिस भी होती है और यही हमारे पास प्रोटीन की इसी इसी फॉर्म में इतनी हमारे पास क्या होती है, प्रोटीन की डिग्रेडेशन होती है। सो, जिस तरीके से हमारे पास प्रोटीन सिंथेसाइज होता है उस तरीके डिग्रेड होता रहता है और ये दोनों आपस में जो है वो इक्वल रहते हैं। अब अगर हम लोग बात करें प्रोटीन की तो देखो हमारे पास क्या होता है, ये हमारे पास डेली डिग्रेडेशन होती रहती है और इस तरीके से प्रोटीन की डेली होती रहती है। लेकिन हमारे पास है प्रोटीन की भी आ, कुछ कैटेगरीज है, मीन्स कि हमारे पास कुछ प्रोटीन्स होते हैं वो हमारे पास शॉर्ट लिव्ड प्रोटीन्स होते हैं, ठीक है, कुछ जो होते हैं वो हमारे पास शॉर्ट लिव्ड प्रोटीन्स होते हैं, कुछ हमारे पास जो है वो लॉन्ग लिव्ड प्रोटीन्स होते हैं, ठीक है, कुछ शॉर्ट लिव्ड होते हैं, कुछ हमारे पास लॉन्ग लिव्ड प्रोटीन्स होते हैं और कुछ हमारे पास जो है वो स्ट्रक्चरल प्रोटीन है। कुछ हमारे पास क्या होते हैं, स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स होते हैं। जो हमारे पास शॉर्ट लिव्ड प्रोटीन्स होते हैं ना, उनके डिग्रेडेशन के जो होते हैं वो हमारे पास उनकी जो हाफ लाइफ होती है बहुत ही कम होती है। हाफ लाइफ जो उनकी होती है वो शॉर्ट होती है, मीन्स कि वो जल्दी डिग्रेडेशन का प्रोसेस स्टार्ट कर लेते हैं। इनमें हमारे पास रेगुलेटरी प्रोटीन आ जाते हैं, ठीक है, रेगुलेटरी प्रोटीन आ जाते हैं, या फिर हमारे पास कौन से प्रोटीन आते आते हैं, मिसफोल्डेड प्रोटीन्स आ जाते हैं। इस तरीके से हमारे पास जो लॉन्ग लिव्ड प्रोटीन्स होते हैं ना, ये मीन्स के इन डेज में बेसिकली मीन्स कि जैसे हमारे पास जो सेल मेम्ब्रेन्स वगैरह के होते हैं तो ये डेज में डिग्रेड होते हैं या फिर इनको जो है वो वीक्स में इनकी डिग्रेडेशन का प्रोसेस होता है। अब हमारे पास स्ट्रक्चरल प्रोटीन में जैसे हमारे पास कोलेजन प्रोटीन्स होते हैं, ठीक है, कोलेजन प्रोटीन्स होते हैं, ये मंथ्स से ईयर्स मीन्स कि इनकी हाफ लाइफ जो होती है वो मंथ्स टू ईयर होती है, मीन्स कि ये बहुत ज्यादा स्टेबल होते हैं, ठीक है, ये हमारे पास स्टेबल होते हैं, बहुत ज्यादा स्टेबल होते हैं। इसी तरीके से हमारे पास जो है लॉन्ग लिव्ड हमारे पास जो होते हैं ये भी हमारे पास स्टेबल्स में आ जाते हैं, लेकिन जो हमारे पास शॉर्ट लिव्ड होते हैं ना, ये हमारे पास बेसिकली क्या होते हैं, अनस्टेबल होते हैं, ठीक है, ये अनस्टेबल होते हैं, इनकी डिग्रेडेशन का प्रोसेस जो है वो जल्दी स्टार्ट हो जाता है। ये हमारे पास इस तरीके से कुछ कैटेगराइज में हमारे पास प्रोटीन है जिसमें शॉर्ट लिव्ड है, लॉन्ग लिव्ड है और हमारे पास जो है अब कुछ जो होते हैं वो हमारे पास जो है इंटरमीडिएट होते हैं या फिर स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स होते हैं, वो बहुत ही ज़्यादा हमारे पास उनकी हाफ लाइफ जो है वो बहुत ही ज़्यादा होती है। अब क्या होता है कि अब हम बताएंगे कि प्रोटीन की डिग्रेडेशन होती कैसे है, मीन्स के जो प्रोटीन्स हैं उनकी डिग्रेडेशन होती कैसे है। तो दो मेजर एंजाइम्स होते हैं, एंजाइमेटिकल सिस्टम होते हैं जो कि डिग्रेडेशन ऑफ प्रोटीन्स में काम करते हैं। एक एटीपी डिपेंडेंट होगा, ठीक है, और दूसरा हमारे पास एटीपी इंडिपेंडेंट सिस्टम होगा जो कि लाइसोसोम के थ्रू होगा। सो हमारे पास क्या होता है, हमारे पास जो है वो प्रोटीन की डिग्रेडेशन के प्रोटीन की डिग्रेडेशन के जो है वो दो मेन प्रोसेस होते हैं, मींस कि दो प्रोसेस के थ्रू हमारे पास प्रोटीन की डिग्रेडेशन होती है। नंबर वन प्रोसेस जो होता है उसमें हमारे पास क्या होता है, वो एटीपी डिपेंडेंट होता है, ठीक है, एटीपी डिपेंडेंट होता है, ठीक है, ATP dependent proteasome system of cytosol किसे मींस के कहते हैं, इसे क्या कहते हैं, ATP dependent proteasome proteasome system of cytosol, ठीक है। और जो हमारे पास दूसरा प्रोसेस होता है वो हमारे पास क्या होता है, एटीपी इंडिपेंडेंट। वो हमारे पास क्या, जो दूसरा प्रोसेस होता है वो हमारे पास क्या होता है, वो हमारे पास एटीपी इंडिपेंडेंट, ठीक है, डिग्रेडेशन डिग्रेडेशन ऑफ लाइसोसोम्स होता है, ठीक है। और अब ठीक है, इनमें जो मेन डिफरेंस होता है वो क्या होता है कि ये हमारे पास जो है वो नॉन सिलेक्टिव होता है, ठीक है, इसमें कोई सिलेक्टिव की प्रोसेस नहीं होती, तो ये नॉन सिलेक्टिव होता है। और जो हमारे पास एटीपी डिपेंडेंट प्रोटीन सिस्टम होता है वो हमारे पास जो है वो उसमें सिलेक्टिवली होती है, वो हमारे पास जो है वो सिलेक्टिव होता है। तो अब हम लोग यही पढ़ेंगे कि नॉन जो है हमारे पास जो जो हमारे पास एटीपी हमारे पास जो ATP dependent ATP dependent proteasome सिस्टम ऑफ साइटोलोज है उसको अब हम डिस्कस करेंगे। सो, यहाँ तक I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा कि किस तरीके से हमारे पास क्या क्या चीज़ जो है वो डिस्कस होती है। सो I hope यहाँ तक आप लोगों के लिए amino acid overview of nitrogenmetabolism और अमाइनो एसिड की मेटाबॉलिज्म का प्रोसेस जो है वो सिंपल रहा होगा। प्रोटीन Turnover के बारे में ये बता देती हूँ कि देखो हमारी बॉडी में जो प्रोटीन की सिंथेसिस और प्रोटीन डिग्रेडेशन का प्रोसेस नॉर्मली इक्वल रहता है, इसे हमने प्रोटीन Turnover कहते हैं। हमारी बॉडी में normally four hundred gram per day protein synthesize होते हैं और डिग्रेडेड भी होती हैं, ठीक है। कुछ प्रोटीन शॉर्ट लिव होते हैं, कुछ लॉन्ग लिव होते हैं, कुछ स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स होते हैं, ठीक है। इसमें जो हमारे पास शॉर्ट लिव प्रोटीन होते हैं वो हाफ लाइफ रेगुलेटरी मिसफोल्डेड होते हैं फॉर एग्जाम्पल, और लॉन्ग लिव प्रोटीन जो होते हैं वो क्या होते हैं, उनके जो हाइड्रोलाइसिस का प्रोसेस है, इनकी डिग्रेडेशन का जो प्रोसेस है, उसकी हाफ लाइफ जो होती है as compare to short life वो हमारे पास डेज और वीक्स में डिग्रेडेड होते हैं, ठीक है, जो कि मीन्स के मेनली जो प्रोटीन सेल के अंदर होते हैं उनकी बात कर रहे हैं। इस तरीके से ये इंट्रासेलुलर प्रोटीन्स होते हैं, ये हमारे पास जो होते हैं इंट्रा सेलुलर प्रोटीन्स आ जाते हैं इनके अंदर, ठीक है। उसके बाद हमारे पास स्ट्रक्चर प्रोटीन्स है, उसमें कोलेजन प्रोटीन्स आते हैं, ये मंथ्स टू ईयर में होते हैं डिग्रेड। उसके बाद प्रोटीन के डिग्रेडेशन के दो प्रोसेस होते हैं, एक एक ATP dependent proteose system of cytose होता है, दूसरा ATP independent degradation of lysosomes होता है। ये हमारे पास सिलेक्टिव होता है, ये हमारे पास क्या होता है, नॉन सिलेक्टिव होता है। देखो जो एटीपी डिपेंडेंट होता है वो हमारे पास क्या कहलाता है, ATP dependent ubiquitin ubiquitin protease systems of the cytosol, और एटीपी इंडिपेंडेंट जो होता है वो lysosome system of the lysosome होता है। जो हमारे पास प्रोटियोज लाइसोसोम जो होता है ना, उसके अंदर देखो आपको पता है लाइसोसोम के अंदर हाइड्रोलाइसिस होता है, मीन्स के लाइसोसोम्स के अंदर हमारे पास क्या होता है, बेसिकली एक एसिड होता है जिसे हम लोग क्या कौन सा एसिड कहते हैं, लाइसोसोम के अंदर एक हाइड्रोलेज एसिड होता है, वो क्या होता है, वो नॉन सिलेक्टेड होता है, वो इंट्रासेलुलर प्रोटीन्स को ऑटोफैगी के प्रोसेस के थ्रू जो होता है उनको क्या कर देता है, डिग्रेडेट कर देता है, उनकी डिग्रेडेशन को कर देता है, ठीक है। और जो एक्स्ट्रासेलुलर प्रोटीन्स होते हैं जैसे प्लाज्मा प्रोटीन्स होते हैं सेल्स में, वो एंडोसाइटोसिस के थ्रू, तो ये एक्सोसाइटोसिस और एंडोसाइटोसिस के प्रोटीन्स के थ्रू क्या कर लेता है, हेट्रोफेगी। मींस कि ये हमारे पास जो नॉन प्रोटीन जो एटीपी इंडिपेंडेंट होता है ना, लाइसोसोम के अंदर हम, हम, हमें पता है कि हाइड्रो हाइड्रो कौन सा एंजाइम आता है, हाइड्रोलेसिस एंजाइम होता है, ठीक है। ये क्या करता है कि ऑटोफैगी ऑटोफैगी प्रोसेस के थ्रू और एक्स्ट्रासेलुलर मींस के हेट्रोफैगी, उन दोनों के थ्रू क्या कर देता है, हमारे जो प्लाज्मा प्रोटीन्स होते हैं ना इंडिविजुअल, उनको क्या कर देता है, डिग्रेड कर देता है। हाइड्रोलाइसिस जो है या तो ये ऑटोफैगी ऑटोफैगी प्रोसेस के थ्रू क्या कर लेता है, हमारे पास जितने भी इंट्रासेलुलर प्रोटीन्स होते हैं या फिर इंट्रासेलुलर प्रोटीन्स होते हैं उनकी इंट्रा सेलुलर प्रोटीन्स की क्या कर देता है, डिग्रेडेशन, ठीक है, ये डिग्रेडेशन कर देता है, ठीक है। और उसका जो सिस्टम होता है ये हमारे पास एटीपी डिपेंडेंट जो होता है उसमें हमारे पास यूबी प्रोटियोजोम सिस्टम होता है जिसके थ्रू स्पेसिफिक प्रोटीन जो है उनकी डिग्रेडेशन होती है, ठीक है। इसमें स्पेसिफिकली नहीं होती, इसमें इंट्रासेलुलर के अंदर हमारे पास जैसे प्लाज्मा प्रोटीन्स वगैरह होते हैं उनकी ये क्या करवा देता है, डिग्रेडेशन करवा देता है। सो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है यूबी प्रोटियोजोम सिस्टम है, तो हम उसको डिस्क्राइब करेंगे, ठीक है। I hope ये लेक्चर आप लोगों के लिए ईजी रहेगा। और देखो गाइस ये सारी चीजें ना इसी तरीके से Lippincott के अंदर लिखी हुई हैं, तो अगर आप इसको यहाँ से पढ़ने के बाद Lippincott में पढ़ते हो तो आपको सारी चीजें समझ आ जाती हैं, ठीक है। अब मैं आपको Lippincott में भी इनकी ये जो, जो अब तक हम लोगों ने पढ़ा है इसको Lippincott से आपको करवा। सो लेक्चर नंबर जो पहला था नाइट्रोजन जो Amino Acid Metabolism का पार्ट वन था, उसके अंदर हम लोग ओवरव्यू पढ़ चुके थे, ठीक है। उसके बाद जो हमारा ओवर Nitrogenmetabolism का ये सारे पॉइंट हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। इसमें क्या अमाइनो एसिड जो है वो लार्जर प्रोसेस होता है मेटाबॉलिज्म नाइट्रोजन कंटेनिंग मॉलिक्यूल्स का, ठीक है। ये हमारे नाइट्रोजन जो है वो दो सोर्सेज के थ्रू हमारे पास होते हैं, लाइक फूड में प्रोटीन या फिर अमाइनो एसिड की फॉर्म में हमारी डाइट में, और फिर ये हमारी बॉडी से urea, ammonia and other products की फॉर्म में हमारी बॉडी से एक्सक्रीट आउट हो जाते हैं, लाइक केराटिन की फॉर्म में, यूरिया की, अमोनिया की। Amino Acids Pool का भी यहाँ पे बता दिया है कि जो हमारे पास फ्री अमाइनो एसिड सेल्स में होते हैं, ब्लड में या एक्स्ट्रा फ्लूइड में होते हैं, ठीक है, वो उनकी कलेक्शन हो जाती है Amino Acids Pool में, ठीक है। उसके बाद क्या है, ये पूल के तीन सोर्सेज होते हैं। कौन कौन से सोर्सेज होते हैं? पहला सोर्सेज होता है कि ये डिग्रेडेशन ऑफ एंडोजेनिक प्रोटीन्स की डिग्रेडेशन से। दूसरा हमारे पास क्या है, अमाइनो एसिड ड्राइव होता है एक्सोजेनिक डाइट से हमें। तीसरा हमारे पास क्या है कि ये हमारे पास डिनोवो सिंथेसिस के थ्रू, ठीक है। और उसके बाद तीन रूट के थ्रू इसकी डिग्रेडेशन हो, इसकी डिप्लीशन होती है। कौन सा, यहाँ तो ये प्रोटीन के सिंथेसिस कर देगा, यहाँ पर हमारे पास precursor of the essential amino acid बना देगा, या फिर हमारे पास इंटरमीडिएट कंपाउंड बनाएगा जो कि ग्लाइकोजन, ग्लूकोज और फैटी एसिड में कन्वर्ट हो जाएंगे, या फिर ये ऑक्सीडेशन करवा देगा कार्बन डाइऑक्साइड ऑन और किसकी, हाइड्रोजन की। सो ये हमारे पास क्या होता है, ये हमारे पास बेसिकली अमाइनो एसिड का था। अच्छा, यहाँ पे क्या, in healthy well fed individual the input to the amino acid pool is balanced by output. This is the amount of amino acid contained in the pool is constant. The amino acid pool is said to be steady state and the individual is said to be, uh, be in nitrogen balance. अच्छा, इसमें क्या कह रहा है, Amino Acid Pool है क्या? देखो अमाइनो एसिड में हमारे पास collection of the amino acid होती है, इसमें फ्यूचर के लिए यूज नहीं, फ्यूचर के लिए स्टोर नहीं होते अमाइनो एसिड, बल्कि जितनी अमाइनो एसिड बन रहे होते हैं उतने ही अमाइनो एसिड डिग्रेड होते होते हैं। तो इस तरीके से हमारी जो एक ह्यूमन के अंदर, एक इंडिविजुअल के अंदर नाइट्रोजन बैलेंस जो नाइट्रोजन जो है वो बैलेंस रहती है। Protein Turnover में हम लोगों ने पढ़ लिया कि Protein Turnover क्या होता है। देखो हमारे most in the body are constantly being synthesized, most protein in the body synthesize and degraded turnover. Turnover क्या कहलाता है कि प्रोटीन्स हमारी बॉडी में जिस तरीके से नॉर्मली प्रोटीन जो है वो सिंथेसाइज भी हो रहे हैं और वो प्रोटीन्स क्या हो रहे हैं हमारी बॉडी में डिग्रेडेड भी हो रहे हैं, ठीक है। Permit the removal abnormal unwanted protein, for example many protein regular synthesis demand the protein the cells with protein degradation is a minor role, for example other protein the rate of the synthesis is essential cellular. इसमें वही सिंपल बताया गया कि Protein Turnover में होता क्या हमारे पास के एबनॉर्मल अगर जो प्रोटीन्स होते हैं ना वो डिग्रेडेशन के प्रोसेस के थ्रू हमारी बॉडी से निकल जाते हैं, और जो हमारे पास इसेंशियल होते हैं वो सेलुलर लेवल पे हमारी बॉडी में फंक्शन कर रहे होते हैं। रेट में हमारे पास सिंपल वही रह रहा है, हेल्दी पर्सन में जो टोटल अमाउंट होती है प्रोटीन की वो कांस्टेंट रहती है। Rate of protein synthesis just to replace the protein that is depleted. The process called protein turnover leads to hydrolysis and resynthesis. 304 gram of the protein each day. The rate of the protein turnover widely for individual proteins. Short-lived proteins, for example, uh, many regulatory protein and misfolded proteins are rapidly degraded, high, uh, half-life, having half-life measured in minutes or are long-lived with half-lives of days to weeks constitute the majority of the protein. Structural proteins such as the cellular and metabolic, uh, metabolic stable have half-life measured in months to year. So वही बात बताई है कि हम लोग यहाँ पे जो मैंने आप लोगों से डिस्कस किया कि सिंपली प्रोटीन होते हैं वो 400 ग्राम्स पर डे प्रोटीन की सिंथेसिस भी हो रही थी, उनकी डिग्रेडेशन भी होती है। शॉर्ट लिव प्रोटीन होते हैं, लॉन्ग लिव एंड स्ट्रक्चर प्रोटीन होते हैं। शॉर्ट लिव की हाफ लाइफ कम होती है, लॉन्ग लिव की ज्यादा होती है। स्ट्रक्चर प्रोटीन कोलेजन जिनकी ईयर्स और लाइफ में होती है। फिर उसके बाद हमें यहाँ पे सिंपली प्रोटीन की डिग्रेडेशन के बताया गया कि प्रोटीन की डिग्रेडेशन के दो प्रोसेस होते हैं, एक एटीपी डिपेंडेंट यूबिक्विटिन प्रोसेस होता है जिसे प्रोटियो सिस्टम ऑफ साइटोलॉज कहते हैं, और एटीपी इंडिपेंडेंट होता है system of lysosome. Proteasome selective degrade damaged और शॉर्ट लिव प्रोटीन्स, और जो हमारे पास प्रोटियोसोम्स है वो सिलेक्टिवली होता है, वो डैमेज और शॉर्ट लिव प्रोटीन की डिग्रेडेशन करवाता है। और जो लाइसोसोम्स हमारे पास होते हैं उसमें हमारे पास क्या होता है, हाइड्रोलेसिस एंजाइम्स होता है जो कि नॉन सिलेक्टिव होता है, वो इंटरसेलुलर प्रोटीन को ऑटोफेगी के थ्रू जो है उसकी डिग्रेडेशन करवाता है। And extracellular protein heterophagy के such as plasma protein that are taken in the cell by endocytosis. Means के वो एक्स्ट्रासेलुलर प्रोटीन को थ्रू हेट्रोफेगी के थ्रू और हमारे पास जो इंट्रासेलुलर होते हैं उनको ऑटोफेगी के थ्रू हमारी बॉडी से जो है एक्सपेल आउट करवाता है, उनकी डिग्रेडेशन करवाता है। तो ये सारी चीजें भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर चुके हैं। सो ये सारी चीजें Lippincott से आपको Nitrogenmetabolism अच्छे से समझ आ जाएगी। मेरे लेक्चर के बाद आप बुक को जब रीड करेंगे तो आप लोगों के लिए ईजी होगी। अब हम लोग नेक्स्ट में जाके नेक्स्ट लेक्चर में जो है यूबिक्विटिन जो प्रोटीन सिस्टम है उसको डिस्कस करेंगे।